नमस्कार, मैं HIMANSHU और आप देख रहे हैं टारगेट विथ HIMANSHU. उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से संबंधित एक प्रश्न बार बार अभ्यर्थियों से पूछा जाता है। इसका संबंध उत्तर कुंजी मामले से है। आप सभी जानते हैं, दो तीन प्रश्न ऐसे हैं जो विवादित हैं, जिन पर अभी माननीय न्यायालय के द्वारा फैसला किया जाना शेष है। अभ्यर्थी जो कि चयन से वंचित रह गए हैं, एक नंबर दो नंबर से अनुत्तीर्ण रह गए हैं, हो सकता है कि भविष्य में एक दो नंबर बढ़ जाए और अगर ऐसा होता है तो कुछ नए अभ्यर्थी फिर से इस रेस में आ जाएँगे और कुछ ऐसे भी होंगे जिनका एकेडमिक अच्छा होगा तो वो जैसे ही पास होंगे उनका सिलेक्शन भी होने की स्थिति हो जाएगी। ऐसे में वर्तमान समय में जो सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ की चयन सूची जारी हुई थी और उसमें से जो भी नियुक्ति पा गए हैं, उसमें से कुछ बॉर्डर पर जो स्टूडेंट्स हैं जो पॉइंट वन पॉइंट टू से मतलब चयनित हैं, वो बार बार डरते हैं इस बात को लेकर कि क्या दोबारा चयन सूची जारी होगी और अगर दोबारा चयन सूची जारी होगी तो क्या वो बाहर हो जाएँगे। यही प्रश्न बार बार अभ्यर्थियों के द्वारा पूछा जाता है। इस वीडियो में हम इसी पर बात करेंगे। तो मेरा स्पष्ट उत्तर है नहीं, ऐसा नहीं होगा। कारण है क्योंकि आपकी जो नियुक्ति हुई है उस नियुक्ति की शर्त में ऐसा नहीं लिखा है कि उत्तर कुंजी मामले पर फाइनल जजमेंट आने के बाद अगर ऐसा होता है कि कोई और मतलब शामिल होता है तो आपको बाहर किया जाएगा। ये आपके नियुक्ति पत्र पर न लिखा हुआ है और न ही ऐसी कोई शर्त राज्य सरकार ने आपसे लगाई है। इसलिए अगर आप यह सोचते हैं कि एक दो नंबर कॉमन हो जाए, बढ़ जाए तो फिर से कोई चयन सूची जारी होगी, तो ये बिल्कुल गलत है। अब आप सोचेंगे कि अगर ऐसा नहीं होगा तो क्या होगा। स्पष्ट जवाब इसका भी है कि जिस अभ्यर्थी का जो न्यूनतम गुणांक है वर्तमान में चयनित जो भी अभ्यर्थी जैसे यूआर में जिसके मतलब जिस गुणांक तक का अभ्यर्थी चयनित हुआ है, अगर उस गुणांक तक का कोई अभ्यर्थी उत्तर कुंजी मामले के सॉल्व होने के बाद एक दो नंबर से पास हो जाने के बाद फिर मतलब उस गुणांक तक आता है तो उसका सिलेक्शन स्टेट करेगा और उसके पास एक्स्ट्रा सीट होगी, वो उन अभ्यर्थियों को उसमें चयनित करेगा। और जो भी अभ्यर्थी वर्तमान में चयन पा चुके हैं, नियुक्ति मतलब हो गई है, सहायक अध्यापक के रूप में काम कर रहे हैं, उन्हें नहीं निकाला जा सकता इस रिट के अकॉर्डिंग या जो ये भी रिट दाखिल की गई है। इस ऐसा एक प्रमुख कारण है कि जो आपकी नियुक्ति हुई थी उसमें आपने देखा कि ये कहा गया था कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो ग्यारह एक सौ अट्ठानवे रामशरण मौर्य की याचिका है उसमें जो जजमेंट आएगा उसके मतलब फाइनल जजमेंट पर आपकी नियुक्ति टिकी है और वो फाइनल जजमेंट अब आ चुका है, उत्तर कुंजी से संबंध आपका अब नहीं है। तो साफ मेरा ये मतलब आपको जानकारी देने का मतलब यही है कि बिल्कुल क्लियर है कि जिनकी नियुक्ति हो चुकी है उन्हें किसी प्रकार की समस्या नहीं है। अब अगर भविष्य में एक दो नंबर बढ़ जाता है तो कुछ अभ्यर्थी अपने गुणांक के आधार पर हो सकता है कि अच्छे मतलब जो भी मतलब सिलेक्शन का गुणांक है उस तक उनकी मेरिट पहुँच जाए। अगर ऐसे हज़ार दो हज़ार अभ्यर्थी और आ जाते हैं तो इन अभ्यर्थियों को स्टेट अलग से सीट देकर उन्हें नियुक्ति देगा। जो वर्तमान में सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ की लिस्ट जारी है उत्तर कुंजी मामले में फ़िलहाल इस सूची में कोई भी बदलाव नहीं होगा, ठीक है। तो बिल्कुल बेफिक्र रहें आप, परेशान ना हों, यही स्पष्ट आपको जानकारी दे दी जा रही है। लास्ट टाइम फिर से एक बार रिवाइज कर दे रहे हैं कि सड़सठ आठ सौ सड़सठ की वर्तमान चयन सूची उत्तर कुंजी मामले के आधार पर सुरक्षित है, उससे उस उसमें सम्मिलित अभ्यर्थियों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। अगर भविष्य में एक दो नंबर बढ़ते हैं, कोई नई चयन सूची मतलब नई स्थिति पैदा होती है, जैसे मान लीजिए ओबीसी का छियासठ दशमलव आठ के साथ जो भी सिलेक्शन का कोई कैंडिडेट सेलेक्ट हुआ है, वहाँ तक अगर कोई ओबीसी का नया कैंडिडेट आएगा, जैसे मान लीजिए कोई ऐसा कैंडिडेट आ जा रहा है ओबीसी का जो सड़सठ पर है, या कोई ऐसा जनरल का नया कैंडिडेट आ जा रहा है जो अड़सठ पर है, मतलब जिसका गुणांक, तो उसको सिलेक्शन स्टेट देगा एक्स्ट्रा सीटों को जोड़कर। ये सरकार ने भी कहा है और यही मतलब वर्तमान समस्या का हल भी है। तो बिल्कुल चिंता न करें बाकी अभ्यर्थी, यही जानकारी आपको देनी थी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.